वेलकम एवरीवन, मैं हूँ प्रतीक्षा। गाइस, ये कहानी है एक ऐसे ड्रैगन की जिसके कारण लोगों की जिंदगियाँ वापस आई है। ड्रैगन्स के पास में इतनी पावर होती है कि वो किसी को वापस जिंदा भी कर सकते हैं, लेकिन इंसानों की फितरत में बसा है कि वो सिर्फ और सिर्फ सेल्फिश बन के खुद के मतलब की चीजें देखते हैं। लोगों की इसी गलतियों के कारण कुछ ऐसी पावर्स भी जन्म ले लेती है जिसके कारण इंसान खत्म भी हो सकते हैं। ऐसी ब्लैक इविल स्पिरिट जो कि अपने साथ इंसानों की सोल ले जाती है और उनको ठीक करने का मैजिक सिर्फ और सिर्फ ड्रैगन्स के पास में है। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए मैं आपको इस शानदार मूवी की सारी डिटेल्स देना चाहती हूँ, वो भी बिल्कुल एक्यूरेटली। गाइस, इस मूवी का नाम है Raya the Last Dragon, जो कि 2021 में रिलीज हुई थी। ये कुछ ऐसी मूवीज के अंदर आती है जो कि है तो गाइस एनिमेटेड, लेकिन काफी अच्छी तरीके से इसकी स्क्रिप्ट राइटिंग की गई है। मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक लड़की दिखाई जाती है जो कि खुद ही को नरेट करते हुए पूरी स्टोरी बताती है कि उसकी गलतियों के कारण आज से 500 साल पहले ठीक हुई सारी चीजें बर्बाद हो गई। कहानी 500 साल पहले जाती है जहाँ पे कुमुद्रा नाम का एक किंगडम हुआ करता था। सभी लोग साथ में रहा करते थे बिल्कुल खुशी खुशी, लेकिन किसी को इनकी खुशियों पे नजर लग चुकी थी। एक इविल स्पिरिट ने आके कुमुद्रा की सारी खुशियों को बर्बाद कर दिया। ये इविल स्पिरिट जहाँ भी जाती वहाँ के लोगों से सोल ले जाती और उन्हें स्टोन में बदल देती। 500 साल पहले ड्रैगन्स हुआ करते थे, जिसके बाद में सारे ड्रैगन्स ने मिलकर अपनी सारी मैजिक पावर और स्ट्रेंथ से एक जैम बनाया, यानी कि एक ऐसा स्टोन जिसके अंदर सारे ड्रैगन्स की बहुत सारी पावर्स थी और इसी पावर के कारण इसी इविल स्पिरिट को खत्म भी कर दिया गया। देखते ही देखते चीजें वापस से सही होती गई, इंसान अपने असली रूप में आते गए, लेकिन ड्रैगन्स के ऊपर इनका कोई असर नहीं पड़ा। सिर्फ एक ड्रैगन बचा था जिसका नाम सीसू था। कुमुद्रा के अंदर लड़ाई छिड़ गई इसी स्टोन को लेने के लिए कि ये स्टोन जिसके पास में भी रहेगा उसके पास में बहुत खुशहाली और समृद्धि रहेगी। देखते ही देखते कुमुद्रा अलग अलग पार्ट्स में बट गया, जो कि अब तक एक किंगडम हुआ करता था वो पांच पार्ट्स में बट चुका था, जिसका नाम रखा गया फैंग, हार्ट, स्पाइन, टेलन और टेल। कहानी फिर से सिक्स ईयर पीछे जाती है जब राया एक छोटी सी बच्ची थी। वो एक ऐसी केव के अंदर पहुंचती है जिसके अंदर इसी स्टोन को रखा गया था। राया के पास एक पेट भी था जो कि एक बहुत ही छोटा हेजहॉग था, उसका नाम टुक टुक था। राया बड़े ही दबे पांव इस स्टोन को चुराने के लिए आगे बढ़ती जाती है, लेकिन आगे जाके पता चलता है कि इस स्टोन की सेफ्टी के लिए एक गार्ड खड़ा है जो कि राया को आगे बढ़ के लड़ाई करने के लिए कहता है और कहता है कि तुम इस पूरी जगह पे पैर भी नहीं रख पाओगी। लेकिन राया उस गार्ड से लड़ती भी है। आगे जाके पता चलता है कि वो और कोई नहीं बल्कि राया के फादर थे, जो कि आज से कई सालों से इस स्टोन की सेफ्टी किया करते थे। राया अब आगे जाके इसके लिए बिल्कुल तैयार है क्योंकि वो भी इस स्टोन की सेफ्टी कर सकती है। राया के फादर हमेशा राया को यही कहा करते थे कि तुम्हें बस होप रखनी चाहिए, एक दिन जरूर कुमुद्रा एक साथ बन जाएगा, वापस सभी पहले जैसे हो जाएंगे। लेकिन उसे इतना बड़ा किंगडम हैंडओवर करने के लिए बाकी किंगडम्स के बारे में भी नॉलेज होनी चाहिए। राया को हर एक किंगडम के बारे में अच्छे से सब कुछ पता था। राया के फादर और राया मिलके सोचते हैं कि अगर हमें कुमुद्रा को वापस बनाना है तो हमें ही उसके लिए पहल करनी चाहिए, नहीं तो आगे आने वाली जनरेशन भी इसी स्टोन को लेके बहुत झगड़ा करती रहेगी। देखते ही देखते राया के फादर ने हर एक पार्ट को इनविटेशन दिया वापस कुमुद्रा को पहले जैसा बनाने के लिए। सभी लोग मिलने के लिए भी आते हैं, जहाँ पे Raya को एक किंगडम की उसी की हम उम्र की एक लड़की मिलती है, जिसका नाम नामारी था। यहाँ नामारी और Raya की बहुत अच्छी दोस्ती हो जाती है, क्योंकि इन दोनों को ही ड्रैगन्स बहुत पसंद थे और आगे जाके इन दोनों का ही फ्यूचर आने वाला था। नामारी यहाँ पे Raya को बताती है कि क्या तुम्हें पता है कि सीसू अब भी जिंदा है। इसी के साथ में नामारी Raya का बिलीव जीतने के लिए उसे अपने गले में से निकाल के एक ड्रैगन पेंडेंट देती है और उसे एक बड़ा सा मैप दिखाती है और कहती है कि सीसू आज भी जिंदा है, जो कि हम सबको वापस एक साथ कर सकता है। Raya नामारी पे बिलीव करती हुई उसे अपने साथ ले जाती है उसी जगह पे जहाँ पे यही मैजिकल स्टोन रखा था। असल के अंदर तो ये नामारी का एक ट्रैप था ताकि वो किसी भी तरह से स्टोन तक पहुंच सके। नामारी ने अपने ही लोगों को इन्फॉर्मेशन भिजवा दी थी। इधर देखते ही देखते बाकी लोगों को भी पता चल चुका था कि स्टोन को चोरी किया जाने वाला है। Raya के फादर और Raya मिलके सभी लोगों के सामने खड़े थे, लेकिन अब जैसे ही सभी लोगों को स्टोन दिखा तो बाकी चार किंगडम के लोग उसे लेने के लिए आगे बढ़ते हैं। Raya के फादर को एकदम से शूट कर दिया जाता है और Raya के फादर वहीं गिर जाते हैं। स्टोन को चुराने के चक्कर में ये स्टोन नीचे गिर जाता है, जो कि पांच अलग अलग टुकड़ों में बढ़ जाता है। सभी लोगों के बीच में गुस्सा और खुद को अच्छा समझने की वाइब के कारण वापस से वही इवल स्पिरिट इन सभी लोगों के सामने आ जाती है, जो कि अब तक 500 सालों से जमीन के अंदर थी, वो बाहर निकल के आ चुकी थी। Raya के फादर इसी स्टोन को इवल स्पिरिट के सामने करते हैं, जिससे कि वो इवल स्पिरिट Raya के फादर को स्टोन में नहीं बदलती। देखते ही देखते सभी को पता चल चुका था कि ये स्टोन काम का है, ये इवल स्पिरिट इनको टच नहीं कर पाएगी जब तक ये स्टोन इनके पास में है। सभी इस स्टोन को चुराते हैं और वहाँ से भाग निकलते हैं। Raya के फादर की हालत इतनी अच्छी नहीं थी कि वो आगे तक भाग पाते, इसी कारण वो Raya को ये स्टोन हाथ में थमाते हैं और कहते हैं कि पानी सबसे अच्छा ऑप्शन है, ये इवल स्पिरिट कभी भी पानी के आसपास नहीं आती, मुझे तुम पे बिलीव है कि तुम जरूर एक दिन सब कुछ ठीक कर दोगी। जिसके बाद Raya के फादर Raya को उस ब्रिज से नीचे फेंक देते हैं। वो इवल स्पिरिट आके Raya के फादर को स्टोन में बदल देती है, जिसके बाद कहानी प्रेजेंट टाइम में पहुंचती है। Raya ने कुमुद्रा के हर एक जगह को देखा था जहाँ पे उसने इसी ड्रैगन को ढूंढा था। अब उसके पास आखिरी एक जगह बची थी। ड्रैगन के ऊपर कोई बिलीव नहीं करता, लेकिन Raya के पास में अभी भी होप थी ये ड्रैगन वापस एक नया स्टोन बनाए और यहाँ के सारे लोगों को ठीक कर दे। Raya अंदर जाके थोड़े से रिचुअल्स पूरे करती है, जिसके बाद में वहाँ कुछ एक्टिविटीज होना शुरू हो जाती है। देखते ही देखते Raya के सामने थी वही सीसू ड्रैगन। असल के अंदर ये सीसू ड्रैगन बड़ी कॉमेडी और एक अच्छे कैरेक्टर वाली दिखाई गई है। ये एक फीमेल ड्रैगन है जिसे Raya को देखने के बाद ये नहीं पता था कि आज से 500 साल हो गए हैं उसे सोते हुए। ये इवल स्पिरिट वापस आ चुकी है जो कि अब तक सबको बर्बाद कर चुकी है। Raya सीसू को कहती है कि आप जल्द ही से एक नया स्टोन बना दीजिए, क्योंकि आपने जो जेम बनाया था वो टूट चुका है। सीसू बताती है कि वो मैंने नहीं बनाया था, बल्कि मेरे सारे सिबलिंग्स ने मिलकर बनाया था। हम पांच भाई बहनों की सारी मैजिक और सारी स्ट्रेंथ पावर उसके अंदर है। हम चाहे तो इन टूटे हुए टुकड़ों से वापस से इसी स्टोन को बना सकते हैं जो कि इवल स्पिरिट को दूर कर सकती है। Raya सीसू को अपने साथ लेती है और पहला जेम का पीस देती है। इसी के साथ में सीसू शाइन करने लगती है। नामारी भी अब बड़ी हो चुकी थी, इसी के साथ में वो Raya की राइवल बन चुकी थी।
नमारी को पता चलता है कि Raya यहीं कहीं घूम रही है और वो स्टोन के पीसेस को कलेक्ट कर रही है। Raya नहीं चाहती थी कि सीसू को कोई भी देखे, इसी कारण वो उसे कैप पहना के सबसे पहले टुकड़े तक लेके जाती है। यहाँ पे अच्छा खासा ट्रैप लगा हुआ था, लेकिन इन्हीं ट्रैप को पार करते हुए Raya बड़ी ही स्मार्टली केव के अंदर तक पहुँच जाती है। लेकिन वहाँ भी स्टोन के पीस को उठाने पे ये पूरा का पूरा माउंटेन बंद हो जाता। इसी कारण स्टिक को स्केलेटन के हाथ में रख के Raya उसी स्टोन के पीस को अपने पास ले लेती है। जैसे ही सीसू इस पीस को हाथ में लेती है तो उसके पास अपनी एक सिबलिंग की पावर आती है और वो इंसान में बदल जाती है। लेकिन तब तक यहाँ नामारी भी आ चुकी थी और नामारी Raya को कहती है कि तुम आखिर जेम के पीसेस क्यों कलेक्ट कर रही हो। आखिर वो Raya की इतनी पुरानी राइवल थी, इसी कारण Raya उस पर बिल्कुल बिलीव नहीं करती और बिना बात किए ही वहाँ से भागने लगती है अपने साथ में सीसू को लेके। तभी इन्हें पानी में एक बोट मिलती है, इसी के साथ में एक बो नाम का छोटा सा बच्चा भी, जो कि काफी धीरे धीरे इस बोट को आगे बढ़ाता है। तब सीसू कहती है कि मेरे पास तो सारा वाटर मैजिक है, मैं तो पानी की जल परी हूँ। यहाँ Raya कहती है कि हमें यहाँ से जल्दी निकलना पड़ेगा, नहीं तो नामारी यहाँ तक पहुँच जाएगी। सीसू सीधा पानी के अंदर कूदती है और ये ड्रैगन अपनी वाटर मैजिक दिखाती है, जो कि काफी तेजी से पानी के अंदर बहती हुई इस बोट को बहुत दूर ले जाती है। Raya को किसी पे भी बिलीव नहीं था, इसी कारण वो सीसू को भी इस बच्चे के हाथ का खाना नहीं खाने देती। नामारी एक ऐसी जगह पे पहुंचती है जहाँ पे सारे के सारे ड्रैगन स्टोन में बदले हुए थे। इधर सीसू को पता चलता है कि Raya के फादर और इसी के साथ में काफी सारे लोग स्टोन में बदल चुके हैं इस ईविल स्पिरिट के कारण। इसी कारण ये लोग पुराने लोगों को याद करते हुए पानी के अंदर फ्लावर्स को रखते हैं ट्रिब्यूट देने के लिए और उन्हें याद करते हुए। ये लोग अब एक नए किंगडम में पहुंच चुके थे। ये किंगडम चोरों का किंगडम था। कहती है कि तुम्हारा बाहर निकलना बिल्कुल भी ठीक नहीं है और तुम हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो, तो तुम यहीं रुको। सीसू का हमेशा एक ही रूल था कि अगर कभी भी किसी से मिलने जाओ तो बस हमेशा गिफ्ट लेके जाओ, लेकिन Raya कहती है कि यहाँ के लोग अच्छे नहीं है, तुम बस यहीं पे ही रहो। Raya जब आगे निकलती है तो उसे एक छोटी सी बच्ची रोती हुई मिलती है, लेकिन असल के अंदर वो तो पूरी की पूरी चोरों की टोली थी। इधर सीसू को लगता है कि शायद उसे गिफ्ट लेके जाना चाहिए इसी किंगडम के किंग के पास में, ताकि वो उसे खुशी खुशी स्टोन दे दे। वो बहुत सारे गिफ्ट उधार में ले लेती है क्योंकि वो ने उसे उधार का सिस्टम बता दिया था। सीसू इतने सारे गिफ्ट लेने के बाद बोलती है कि इन सब का पैसा मैं आपको बाद में चुका दूंगी या फिर तुम्हें Raya दे देगी। इधर Raya इस छोटी बच्ची को पकड़ती है जिसका नाम नोई था और नोई के साथ में डील करती है कि अगर तुम्हें कुछ अच्छा काम करना ही है तो फिर मेरे लिए काम करो, इसके बदले में तुम्हें बहुत सारे पैसे दूंगी। Raya को पता चलता है कि इस किंगडम का किंग तो काफी टाइम पहले स्टोन बन चुका था और ये स्टोन अब एक बूढ़ी सी औरत के पास में है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सीसू को वही बूढ़ी औरत अपने साथ ले गई थी। इस बूढ़ी औरत को सीसू के ऊपर पहले ही शक था। ये बूढ़ी औरत सीसू को उस कमरे के बाहर खड़ा कर देती है जहाँ से ईवल स्पिरिट आने वाली थी। उसके हाथ में स्टोन था, लेकिन वो सीसू को कहती कि बताओ आखिर तुम कौन हो। इतनी ही देर में यहाँ Raya पहुंच जाती है जो कि अपने हाथ में लगे स्टोन से इस ईवल स्पिरिट को काफी दूर तक भेज देती है और सीसू को अपने साथ लेके सीधा बोट पे चढ़ जाती है। अब इनके पास में इसी किंगडम का स्टोन भी आ चुका था और इसी के साथ में गिफ्ट के तौर पे नोई भी इन्हें मिल चुकी थी। अब धीरे धीरे सीसू को भी बिलीव होने लगा कि लोग इतने अच्छे नहीं हैं बिलीव करने जैसे, एक बार में किसी के ऊपर भी बिलीव नहीं करना चाहिए। दूसरी तरफ नामारी जब अपने घर पहुंचती है तो वहाँ अपनी मॉम से मिलती है।
यहाँ पे नामारी का कहना था कि हम लोगों को किसी की भी हेल्प नहीं करनी है, हमारे पास जब तक स्टोन का टुकड़ा है तब तक हम लोग बिल्कुल सेफ हैं, लेकिन हम किसी की मदद नहीं करेंगे। इसी कारण नामारी को अब आर्मी का हेड बना दिया गया था। नामारी अपनी मॉम को ये भी बताती है कि Raya बाहर निकली हुई है इसी जैम के टुकड़ों को वापस इकट्ठा करने के लिए। वो आज तक भी यही सोचती है कि सीसू अब तक जिंदा है। यहाँ अब सीसू और Raya एक साथ बैठे थे, जहाँ पे Raya बताती है कि कैसे उसकी फैमिली उससे दूर हो गई और इसी के साथ में नामारी ने भी उसे बहुत धोखा दिया था। ये लोग अब एक नए किंगडम तक पहुंच चुके थे, जहाँ पे इन्हें पता था कि जरूर आगे कोई ना कोई ट्रैप होगा, लेकिन सीसू बिना रुके ही आगे पहुंच जाती है और ये सभी लोग ट्रैप में फंस चुके थे। वॉरियर ने इन सभी को बांध दिया था और इन सभी को डराने की कोशिश करता है कि मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा और तुम्हें अच्छी खासी पनिशमेंट मिलेगी। दूसरी तरफ नामारी अपनी पूरी की पूरी आर्मी लेके पहुंच चुकी थी इसी किंगडम के बाहर, क्योंकि नामारी को पता था कि सीसू अब यहीं पे ही स्टोन लेने के लिए आई होगी। इधर नोई और उसके छोटे छोटे से मंकी ने मिलके इसी वॉरियर को नीचे गिरा दिया था। Raya और सीसू की रस्सियां भी खोल दी थी, जिसके बाद में इसी वॉरियर को बांधा गया और पूछा गया कि आखिर तुम कौन हो और हमें बांधा क्यों है। हमें पता चलता है कि इस पूरे किंगडम के अंदर सिर्फ वॉरियर ही बचा है, बाकी सारे लोग इवल स्पिरिट के कारण स्टोन में बदल चुके हैं, कोई भी जिंदा नहीं बचा है। इसी कारण Raya अब इसी वॉरियर की हेल्प लेती है और कहती है कि अगर हमें सब कुछ ठीक करना है तो तुम्हें हमारी मदद करनी पड़ेगी, तुम बस आगे निकलो, बाकी नामारी को मैं देख लूंगी। Raya अब खुद नामारी के सामने आ जाती है उसका ध्यान डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, ताकि पीछे से वॉरियर बाकी सभी और सीसू को अपने साथ लेके कहीं दूर ले जा सके। अब Raya और नामारी के बीच फाइट स्टार्ट होती है, जहाँ पे इन दोनों के बीच में बचपन की राइवलरी भी थी। नामारी Raya के ऊपर भारी पड़ रही थी। सीसू को तभी लगता है कि शायद उसे Raya की हेल्प के लिए जाना चाहिए था। सीसू यहाँ आती है और वो भी अपने असली रूप के अंदर, यानी वो ड्रैगन में बदल जाती है और हर तरफ फॉग ही फॉग कर देती है। नामारी को इस बात पे बिलीव ही नहीं होता कि उसके सामने ड्रैगन खड़ी है। वो सबसे पहले तो उसके सामने हाथ जोड़ लेती है। सीसू नामारी की आंखों के अंदर देखती है कि वो भी इतनी बुरी लड़की नहीं है, बल्कि वो भी सबका अच्छा चाहती है। यहाँ से अब सभी लोग भाग चुके थे। यहाँ पे बो, नोई और इसी के साथ में ये वॉरियर Raya से कहते हैं कि आखिर तुमने अब तक सच्चाई क्यों नहीं बताई थी। सीसू एक ड्रैगन है, ये हम लोगों को पता तक नहीं था और अब तक हम तो इसे एक लड़की मान रहे थे, यानी कि अब हमारे पास असलियत का ड्रैगन है। और अब जब सीसू को अपने पास में चौथा स्टोन का पीस मिल चुका था तो सीसू के पास फिर से एक नई पावर आ जाती है, जो कि पानी के ऊपर उड़ते हुए तैरने लगती है और इसके बाद में बारिश भी करवा देती है। प्लान बनाते हैं कि अब इनके पास आखिरी किंगडम बचा है, जो कि नामारी का किंगडम है और वही किंगडम सबसे ज्यादा खतरनाक है। वहाँ से स्टोन लेने का मतलब इम्पॉसिबल है। लेकिन सीसू का कहना तो अभी भी यही है कि नामारी एक अच्छी लड़की है, मैं उसे गिफ्ट्स दूंगी और वो मेरे साथ चल पड़ेगी। सभी सीसू के ऊपर हंसने लगते हैं और कहते हैं कि नामारी इतनी भी भोली नहीं है। जिसके बाद अभी लोग हार्ट किंगडम तक पहुंच चुके थे। सीसू यहाँ पे आके अपनी स्टोरी बताती है कि आज से 500 सालों पहले ये सारे सिबलिंग्स एक साथ रहा करते थे। ब्लैक इवल स्पिरिट ने सारे ड्रैगन्स को अब तक स्टोन बना दिया था। बचे थे तो ये सिर्फ 5 ड्रैगन, बाकी 4 ड्रैगन्स ने मिलके सीसू के ऊपर बिलीव किया। इसी बिलीव के कारण अपनी सारी स्ट्रेंथ, अपना सारा मैजिक और पावर ये सभी मिला के एक जैम बनाया गया और वही स्टोन सीसू को दिया गया, जिसके बाद सीसू ने सारी चीजें ठीक कर दी। लेकिन वो चीजें ठीक हुई लेकिन ड्रैगन वापस नहीं आए, यानी कि सीसू के पास में भी उसकी फैमिली नहीं है। Raya अपने फादर को देखती है जहाँ सीसू प्रॉमिस करती है कि उसके फादर उसे वापस से ठीक मिल जाएंगे। यहाँ नामारी अपनी माँ के पास में पहुँचती है और उसे बताती है कि शायद हमें Raya की मदद करनी चाहिए कुमुद्रा को वापस बनाने के अंदर। लेकिन नामारी की मॉम साफ मना कर देती है कि जब तक हमारे पास ये स्टोन है हम तब तक किसी को नहीं देंगे, बल्कि तुम्हें Raya से बाकी सारे स्टोन ले लेने चाहिए ताकि हमारी आगे की भी जिंदगी बिल्कुल सेफली निकले। रात होने पे सीसू आखिरी बार अपनी कोशिश करती है नामारी के पास में एक लेटर भेज के। नामारी जब उस लेटर को पढ़ती है तो समझ जाती है कि उसे आगे क्या करना है। रात में सभी मिलके साथ में डिनर करते हैं। सभी बड़े खुश थे। इसी के साथ में सब बातें करते हैं कि कैसे सभी की फैमिली के ये लोग आखिरी मेंबर बचे हैं। अगली सुबह नामारी आती है। उसे देखने पे लगता है कि वो Raya के ऊपर बिलीव कर रही है और वो अपना आखिरी स्टोन Raya को दे देगी। लेकिन तभी नामारी ने अपने हाथ के अंदर वेपन उठा लिया था। सीसू आगे जाती है बात संभालने के लिए। नामारी ने अभी तक वेपन को चलाया नहीं था, लेकिन Raya को बिलीव नहीं था कि नामारी बिल्कुल चुप बैठेगी, इसी कारण वो नामारी पे अटैक कर देती है। इसी मिसअंडरस्टैंडिंग के अंदर नामारी के हाथ से वो वेपन चल जाता है जो कि सीधा जाके सीसू को लगता है। ना चाहते हुए भी नामारी से सीसू मारी जाती है और ये ड्रैगन जाके पानी में गिरती है, जिसके बाद में सारे स्टोन्स के अंदर से शाइन धीरे धीरे कम होती जाती है। पानी की पावर ली हुई ये ड्रैगन से अब पानी इस पूरी जगह से गायब होने लगता है। Raya अब इतनी ज्यादा गुस्से में थी कि वो बिना किसी को देखे ही नामारी के किंगडम के अंदर पहुंच जाती है। लेकिन अब तक इस ब्लैक इवल स्पिरिट ने नामारी की मॉम को भी स्टोन में बदल दिया था। यहाँ पे अब नामारी और Raya दोनों के बीच में बहुत खतरनाक फाइट होने लगती है। बाकी वॉरियर, नोई और बो सभी मिलकर इस किंगडम के लोगों को बाहर निकालते हैं स्टोन की मदद से, ताकि ये ब्लैक इवल स्पिरिट इन लोगों को स्टोन में ना बदल दे। आखिर के अंदर अब जब इन सभी लोगों को इवल स्पिरिट ने घेर लिया था तो Raya ने ही नामारी की वापस से मदद की। अब इन लोगों के पास बचने का कोई ऑप्शन नहीं था। ब्लैक स्पिरिट ने इन सभी लोगों को बुरी तरीके से घेर लिया था। तब Raya को वापस से अपने फादर की बात याद आती है और इसी के साथ में सीसू की भी बात याद आती है कि अगर ये लोग बिलीव करेंगे तो शायद इन स्टोन्स के अंदर वापस से पावर आ सकती है और ब्लैक इवल स्पिरिट हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। लेकिन आखिर इन्हें नामारी के ऊपर बिलीव कैसे होगा? नामारी के ऊपर बिलीव करते हुए Raya ने ही सबसे पहला स्टोन नामारी के हाथ में दे दिया और वो बाकी सभी को भी इंसिस्ट करती है कि तुम भी ऐसा ही करो। Raya के सेक्रीफाइस के चलते हुए नोई, बो और वॉरियर ने भी अपने स्टोन नामारी को ही दे दिए। पहले तो नामारी सोचती है कि वो इन स्टोन्स को लेके भाग जाएगी, लेकिन बाकी सभी जो अब स्टोन में बदल चुके थे उनको देखते हुए नामारी वहीं रुक जाती है और उन स्टोन्स को इकट्ठा करने की कोशिश करती है, लेकिन उसमें से कोई भी मैजिक नहीं निकलता, बल्कि सारी शाइन बिल्कुल खत्म हो जाती है। तब नामारी भी होप छोड़ के इन्हीं के पास खड़ी हो जाती है और भागती नहीं है वहां से। देखते ही देखते वो स्टोन अब वापस से पावर के अंदर बदल चुका था। उस पावर के कारण उस पूरे किंगडम के अंदर हर चीज ठीक होने लग जाती है। सबसे पहले तो ब्लैक इवल स्पिरिट वहां से चली जाती है और सारे लोग जो स्टोन में बने हुए थे वो वापस से इंसान में बदल जाते हैं। इस बार इस जैम से निकली हुई पावर इतनी ज्यादा पावरफुल थी कि दूर दूर के ड्रैगन जो कि अब स्टोन में बदले हुए थे वो भी वापस ड्रैगन बन के आ चुके थे।
सारे ड्रैगन्स और इसी के साथ में सीसू के सिबलिंग मिलके पानी के ऊपर तैरने लगते हैं और अपनी पावर मिलके सीसू को देते हैं, जिससे कि सीसू अब वापस से होश में आ चुकी थी। यहाँ सीसू आके Raya से मिलती है और सीधा आके गले लग जाती है कि इन दोनों की बिलीव करने के कारण सारी चीजें ठीक हो चुकी थी। नामारी को भी गिल्ट था कि उसने पहले बातें नहीं मानी, लेकिन फिर भी सीसू ने नामारी को माफ कर दिया। अब जैसे जैसे लोग स्टोन से वापस इंसानों में बदलते जा रहे थे तो सभी को अपनी फैमिली वापस मिलती जा रही थी। इसी के साथ में सीसू अपने साथ Raya को लेके आती है और साथ ही साथ सारे किंगडम के मेंबर्स भी, जो कि अब खड़े थे Raya के फादर के सामने। Raya के फादर Raya को गले से लगा लेते हैं और कहते हैं कि मेरी बेटी ने सब कुछ ठीक कर दिया, आखिर इतने सालों बाद उसने सीसू को ढूंढा और ड्रैगन ने अपनी पावर से इसी इविल स्पिरिट को हटा दिया। सारे किंगडम एक साथ मिल चुके थे, यानी कि कुमुद्रा अब वापस से बन सकता था। 500 साल बाद ड्रैगन अब वापस से खुली हवा में घूम रहे थे। सभी ने एक दूसरे पे बिलीव किया और इसी कारण कुमुद्रा अब एक हो चुका था। तो गाइज आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।